जय हिंद साथियों, आज हम लोग यूपी टेट 2018 जो 18 नवंबर को एग्ज़ाम हुआ था उसके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, जिसमें हम पहले सेक्शन को लेंगे जिसे आप बाल विकास एवं शिक्षण विधि के नाम से जानते हैं, और इसके 30 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और देखेंगे कितनी सहजता से हम उन बारीकियों को ध्यान में रखना होगा कि जहाँ से हम प्रश्न को आसानी से सॉल्व कर पाएँ। तो चलिए बगैर देरी किए हम पहले प्रश्न की ओर रुख करते हैं। साथियों, यदि पहला प्रश्न देखा जाता है तो इसमें दिखता है कि कोहलर, ये ध्यान देंगे आप कि कोहलर जो है, यहाँ से आप पॉइंट समझेंगे, सीखने के संदर्भ में क्या चाहता था, क्या चाहता था, उसके दिमाग की क्या उपज थी कि सीखना क्या है। तो उसके नज़र में यदि हम देखें कि एक ऐसी स्थिति जिसमें व्यक्ति पशु से श्रेष्ठ हो, देखिए कोई भी स्थिति ऐसी नहीं होनी चाहिए जिसमें जीव से जीव की तुलना की जाए। इसलिए कोई भी मनोवैज्ञानिक या साधारण व्यक्ति भी यह कोशिश कभी नहीं करेगा कि जीवों में एक तरीके से तुलना किया जाए। सभी जीवों को सामंजस्य बना के चलना ये सामान्य सी बात थी। कोहलर का इस तरीके का कोई विचार नहीं था। यदि मैं दूसरे को ऑप्शन को देखता हूँ तो ये देता है कि स्वायत्त यादृच्छिक क्रिया। यहाँ एक बात समझेंगे, स्वायत्त यानी जो अपने आप से, यादृच्छिक क्रिया का मतलब क्या है कि ऐसी क्रिया जो स्वतंत्र रूप से हो, स्वतंत्र ऐच्छिक से हो, उसे हम यादृच्छिक क्रिया के नाम से जानते हैं। या आप ये भी बोल सकते हैं कि गैर संयोजित तरीके के साथ बढ़ता हुआ क्रियाओं का क्रम। देखिए अगर आप देखेंगे कि अगर गैर संयोजित क्रिया है, यानी बगैर संयोजित या एक तरीके से योजना से या बगैर क्रम का है, तो इस तरीके की किसी भी सीखने के तरीके को वह नहीं बताना चाहता था। यानी वो चाहता था कि जो सीखने का तरीका हो वो क्रम से हो, क्रमानुसार हो और ऐच्छिक हो। स्वतंत्र ऐच्छिक वो अलग का मुद्दा होता है, लेकिन ऐच्छिक होना ये बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्रमानुसार हो, गैर संयोजित न हो। तो ये भी जवाब सीधे तौर पे कैंसिल हो जाएगा। यदि मैं तीसरा ऑप्शन देखता हूँ तो दिखता है कि संज्ञानात्मक संकार्य। देखिए सीखने के संदर्भ में कोहलर ने सिर्फ ये बात स्पष्ट की कि जो सीखना है, जो सीखना है वह आपका एक ज्ञान वाला कार्य है, संज्ञानात्मक संकार्य है। यानी कोई भी जो सीखना होगा वो कहीं ना कहीं किसी ज्ञान से जुड़ा होगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट है।
यदि मैं चौथे ऑप्शन को देख लूँ तो परिस्थिति के विभिन्न अंगों का प्रत्यक्षीकरण है। देखिए, केवल परिस्थिति शब्द यहाँ है, परिस्थिति ही नहीं, हर एंगल में, हर आयाम में किसी भी चीज़ों का प्रत्यक्षीकरण करेंगे तो वो सीखने से जुड़ सकता है। आधार केवल परिस्थिति मानेंगे तो ये समायोजन का संकेत देता है, इसलिए यह जवाब गलत हो जाएगा। तो यदि मैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलता हूँ तो आप देखते हैं किसी भी नई भाषा को सीखने के लिए कहाँ से शुरुआत करनी चाहिए। अब एक इम्पॉर्टेंट बात समझिए कि आपको सीखना क्या है, भाषा सीखना है, और भाषा आपको सीखना है तो भाषा की शुरुआत होती ही है, वो भी आप सीखिए कि एक नई भाषा की बात बोल रहा है। नई भाषा की बात में आप यह जानेंगे जो भाषा आप सीखने जा रहे हैं उसकी शुरुआत वर्णों या अक्षरों या उनके साथ जो शब्द प्रयोग में होते हैं उनके बीच में एक जो संबंध स्थापित होता है या समन्वय है, उनको हमको सीखने की ज़रूरत होती है। यानी एक भाषा अगर सामान्य तौर पे आप जानें तो भाषा का जो सबसे छोटा इकाई होता है, लिखित इकाई जिसको हम वर्ण बोलते हैं, और एक जो होता है मौखिक इकाई जिसको हम ध्वनि बोलते हैं। ठीक इन्हीं वर्णों के सार्थक क्रम को वर्णमाला आप कहते हैं, और इनसे संयोजित वर्ण जो होते हैं वह क्रम में हो यदि तो वह शब्द कहलाते हैं। यानी वर्ण और शब्द के बीच में जब लिंक स्थापित होता है तो एक तरीके से वह भाषा की शुरुआत होती है, और वहाँ से भाषा की शुरुआत थोड़ी सी समृद्ध होने लगती है और वह व्यक्ति आसानी से भाषा को सीख लेता है। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री यदि आप देखें तो क्वेश्चन नंबर थ्री में ये बात बोला जा रहा है कि जो समावेशी शिक्षा है, समावेशी शिक्षा <clears throat> इसको यदि आप देखें तो समावेशी शिक्षा में क्या दिखता है कि समावेशी कक्षा में किस प्रकार का छात्र शामिल होता है। तो पहले तो आपके दिमाग में यही बात अच्छे से स्पष्ट हो जानी चाहिए कि समावेशी शिक्षा होता क्या है। समावेशी शिक्षा वह होता है जिसमें सभी प्रकार के बच्चों को, यह स्पष्ट हो जाना चाहिए आपको कि सभी प्रकार के बच्चों को उसमें सम्मिलित किया जाता है। लेकिन उसमें यदि विशेष आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं, जिसमें दिव्यांग बच्चे हो सकते हैं, मंद बुद्धि के बालक हो सकते हैं, उन सभी बच्चों को एक कक्षा में सम्मिलित करके उनके लिए आवश्यकता अनुसार जो साधन चाहिए उनको हम प्रयोग में लाके सभी कक्षा को सामान्य करने की कोशिश करते हैं, ताकि हम सबका अधिगम सही से हो पाए और वह व्यक्ति या वह बच्चा अधिगम को प्रभावशाली बना सके अन्य बच्चों के साथ।
तो अगर मैं ये देखूँ समावेशी कक्षा में किस प्रकार के छात्र शामिल होते हैं, यहाँ दिया है केवल विशिष्ट। देखिए अगर समावेशी के संदर्भ में केवल शब्द आता है तो वह जवाब गलत हो जाएगा। सामान्य और विशिष्ट छात्र, यहाँ देखेंगे अगर मैं इस बात को देख पा रहा हूँ तो ये बोल रहा है कि सामान्य और विशिष्ट छात्र। मैं अभी आपसे बोला हूँ कि समावेशी शिक्षा में क्या होना चाहिए कि सभी प्रकार के बालक होने चाहिए, सामान्य भी और विशिष्ट भी, इसलिए यह जवाब करेक्ट हो जाए। पुनः सी देखेंगे कि केवल दिया है केवल सामान्य छात्र, यह जवाब गलत हो जाएगा। यहाँ केवल विशिष्ट ऑप्शन ए में यह गलत हो जाएगा। यदि देखें बहुभाषी और प्रतिभाशाली छात्र, देखिए यह ऑप्शन सीधे विरोध कर रहा है ऑप्शन नंबर बी का। क्यों विरोध कर रहा है कि बोल रहा है कि प्रतिभाशाली बच्चे होंगे और जो बहुत सी भाषाओं को जानने वाले होंगे, बहुभाषी बच्चे होंगे, उनको रखना है। इसका मतलब ऐसे बच्चे जिनके अंदर टैलेंट नहीं है, प्रतिभा नहीं है और बहुत से भाषाओं का ज्ञान नहीं है, वह कक्षा में नहीं बैठेंगे, जो कि समावेशी शिक्षा का यह वाक्य विरोध कर रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर जो फोर्थ होगा वह गलत हो जाएगा। तो करेक्ट आंसर क्या होगा समावेशी के संदर्भ में कि सामान्य और विशिष्ट छात्रों की कक्षा समावेशी कक्षा होती है। चलिए यदि मैं <clears throat> क्वेश्चन नंबर फाइव देखता हूँ, क्वेश्चन नंबर फाइव यदि आप देखें तो ये दिखता है, सॉरी फोर्थ देखेंगे, <clears throat> फोर्थ में आपको दिखता है कि अधोलिखित यानी नीचे जो लिखा हुआ गणित संबंधी, यहाँ देखेंगे गणित संबंधी क्या देखना है, अक्षमता को देखना है। यदि किसी भी बालक में गणित संबंधी अक्षमता आती है तो इसका मतलब कि उसको कैलकुलस में क्या होने वाली है, प्रॉब्लम होने वाली है, कैलकुलेशन में प्रॉब्लम होने वाली है। यहाँ दिया है निरस्ता संबंधी दोष। निरस्ता संबंधी दोष बनों की, बच्चे की या व्यक्ति की मनोदशा पर आधारित होती है, इसलिए पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, जबकि यहाँ गणित संबंधी बातचीत कहा जा रहा है। दूसरा हम देखें पठन दोष होता है। अगर मैं इस ऑप्शन को देखता हूँ पठन दोष को, तो आपको एक चीज़ स्पष्ट हो जाएगा, ये जो है ये आपका डिसलेक्सिया होता है। पठन से संबंधी दोष को हम लोग डिसलेक्सिया बोलते हैं। इसके लिए अंग्रेजी में एक शब्द इस्तेमाल होता है डिसलेक्सिया, जिसको आप देख पाएंगे एस इस तरीके के शब्द होगा डिसलेक्सिया। इसमें जो लेक्स शब्द होगा इसका मतलब होता है टू रीड, टू रीड यानी पढ़ने से संबंधित होगा। जो डिस शब्द है इसका मतलब नाट होता है, यानी जो पढ़ाई से संबंधित नहीं होता है, पढ़ने से संबंधित नहीं होता है, उसको हम लोग पठन दोष के नाम से जानते हैं। लेकिन प्रश्न में साथियों, प्रश्न में हमसे गणित संबंधी दोष को पूछा हुआ है। प्रश्न में हमें गणित संबंधी दोष को पूछा हुआ है और हमें एक यहाँ जवाब दिख रहा है गणना दोष या गणना विकार या गणना विफलता। तो एक तरीके से गणित गणना से संबंधित है, तो हमारा आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। डी उपयुक्त में से कोई नहीं, यह गलत होगा। पुनः एक नए क्वेश्चन में जब हम चलते हैं तो एक क्वेश्चन मिलता है समावेश, समावेशीकरण। ठीक, समावेशीकरण का मतलब हो जाएगा कि जिस तरीके से समावेशी शिक्षा है, समावेशीकरण यानी अगर आप चाहते हैं कि समाज में, विद्यालय में समावेशीकरण बना रहे और यह सफल हो, तो इसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या होनी चाहिए, क्या आवश्यक है। तो आप देखते हैं पहली चीज़ कि क्षमता का, सॉरी, क्षमता निर्माण का अभाव। जब आप समावेशी का करने जा रहे हैं, पूरे समाज को एक साथ करने जा रहे हैं और वहाँ क्षमता निर्माण का अभाव होगा तो समावेशी हो ही नहीं पाएगा, इसलिए पहला ऑप्शन गलत हो गया। अगर मैं दूसरे ऑप्शन को देखता हूँ, अभिभावकों की भागीदारी न होना। देखिए आप, मैं पहले ही बोल रहा हूँ कि समावेशी में सबको शामिल करना है, अभिभावक से लेके विद्यार्थी से लेके समाज से लेके शिक्षक से लेके ए टू जेड, और इन सभी के समन्वय से समावेशीकरण या समाजीकरण हो पाता है। तो इसलिए अभिभावकों की भागीदारी न होना, इस आधार पे ये जवाब गलत हो जाएगा। तीसरा मैं यदि देखता हूँ तो दिया है अलगाव। देखिए अलगाव, अभी जब बात हो रही है कि सबको एक साथ लेके चलना है तो अलगाव वाली बात तो ऐसे ही कैंसिल हो जाएगी। नेक्स्ट जो इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट है संवेदनशीलता। देखिए अगर मान लीजिए कि कोई व्यक्ति समाज में एक तरीके से हमसे निम्न है या थोड़ा सा हर एंगल में कम है, तो इस तरीके से उसके प्रति यदि हम संवेदनशील नहीं होंगे तो समावेशीकरण कभी भी सफल नहीं होगा। तो इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण आवश्यक जरूरी है सेंसिटिविटी यानी संवेदनशीलता। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है संवेग का तत्व नहीं है, ये ध्यान देना है, संवेग नहीं है, संवेग से जुड़ा नहीं है। ऑप्शन पहला दिया है व्यवहारात्मक, दूसरा दिया है दैहिक, तीसरा संज्ञानात्मक और चौथा दिया है आपको संवेगी, संवेदी। तो अगर आप ये बात देखें कि पहले तो ये संवेग समझें कि क्या है कि हमारे विचारों में उथल-पुथल, हमारे व्यवहारों में उथल-पुथल, ये संवेग की श्रेणी में आता है। अगर मैं देखूं <clears throat> तो जो संवेदी शब्द है, यदि आप देखते हैं व्यवहार संवेग का हिस्सा है और दैहिक शब्द जो दिया है यह भी आपका एक संवेग का हिस्सा है। दैहिक शब्द का मतलब शरीर से होता है और इसमें भी क्या होता है कि रक्तचाप बढ़ जाता है, आवाज़ में परिवर्तन हो जाता है, अंग संचालन की गति में परिवर्तन हो जाता है। तो ये दैहिक वाला होगा जो संवेग से जुड़ा होगा। एक होता है संज्ञानात्मक। संवेग या संज्ञानात्मक दोनों में एक तरीके से देखें तो समन्वय है, दोनों एक दूसरे से लिंक्ड हैं, क्योंकि संज्ञानात्मक मानसिक स्तर पर विचार प्रक्रिया या तो शिथिल हो जाती है अथवा लुप्त प्राय हो जाती है। तो इस प्रकार हम बोल सकते हैं कि जो संज्ञानात्मक है वह संवेग से जुड़ा हुआ है। व्यवहार आप जानते ही हैं कि संवेग जब होगा तो व्यवहार आप करेंगे ही, व्यवहार के में बदलाव होगा ही, संवेग होगा तो। संवेदी शब्द इस्तेमाल हुआ है। आप जानते हैं कि संवेदी क्रियाओं पर संवेग का कोई सीधे प्रत्यक्ष प्रभाव नहीं पड़ता। आपके ऊपर अगर कोई पानी गिराया जा रहा है तो उसमें संवेदना होगी एक तरीके से, और वो संवेग को नहीं दर्शाएगा, इसलिए जवाब यह गलत हो जाएगा। तो हमसे जो पूछा है नहीं वाला, वो ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को मैं देखता हूँ। संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम है। क्वेश्चन यह देखेंगे कि इसका मतलब क्या है। संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम पूछा है। ये बड़ा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको कर लीजिएगा। और यहाँ से क्वेश्चन, ये जो क्वेश्चन नंबर सात है इसको आपको इम्पोर्टेंट रखना है क्योंकि ये कई एग्जामों में पूछा जा चुका है। तो अगर ऐसे प्रश्न आप छोड़ेंगे तो ये मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये सुपर टेट के लिए, सुपर टेट के लिए भी ये इम्पोर्टेंट होगा। तो मैं इस क्वेश्चन को देखता हूँ कि क्वेश्चन दिया है कि संज्ञानात्मक जो है, संज्ञानात्मक क्षेत्र का सही क्रम है, संज्ञानात्मक क्षेत्र दिया है। अब पहले तो ये बात समझना होगा कि संज्ञानात्मक क्षेत्र होता क्या है। तो संज्ञानात्मक क्षेत्र को यदि मैं देखूं तो मुझे यह बात समझ में आता है कि कि शैक्षिक उद्देश्य के ज्ञानात्मक पक्ष को, यानी जो शिक्षा का उद्देश्य है उसके ज्ञानात्मक पक्ष को एक मनोवैज्ञानिक जिनका नाम है आपके पास ब्लूम करके थे, जो 1956 में इसको वर्गीकृत किया। ध्यान देने वाली बात है, बेंजामिन एस ब्लूम नाम आता है उनका, मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ बेंजामिन एस ब्लूम करके एक मनोवैज्ञानिक हुए जो 1956 में इसको क्या किए, विभाजित किए। यहाँ से क्वेश्चन जो समझने वाला है वह यह है कि आखिर उन्होंने इस जो रिसर्च में इन्होंने ऐसी क्या बात कर दी संज्ञानात्मक क्षेत्र को लेके, जिससे हमको ये प्रश्न एग्जाम में पूछने का एक तरीके से ट्रेंड बना। और यहाँ से क्यों इस तरीके के प्रश्न पूछे गए, ये भी एक इम्पोर्टेंट बात होती है। सवाल तो आपको कहीं से भी पूछे जा सकते हैं साइकोलॉजी में, लेकिन ये वाले पोर्शन सुपर टेट में भी पूछे गए और यहाँ से आपको टेट में भी पूछा जा रहा है, सीधे क्वेश्चन यहाँ से सी टेट में भी पूछा जा रहा है। इसलिए ऐसे क्वेश्चन को आप मोस्ट इम्पोर्टेंट करके रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट बना लेना है। आगे यदि आप देखते हैं तो ब्लूम को संज्ञानात्मक क्षेत्र डिफाइन करने का मतलब ये रहा कि उसने पहले क्या सोचा। तो पहला शब्द जो आपको ऑप्शन के रूप में दिया है ज्ञान, जिसको आप देख पा रहे हैं, ये ज्ञान है। दूसरी चीज़ मैं देख पा रहा हूँ कि यहाँ से यदि आप देखें तो ये ज्ञान वाले हिस्से को यदि आप देख रहे हैं, इसके बाद से दिया है अनुप्रयोग, तीसरा दिया है अवबोध, चौथा दिया है विश्लेषण, पांचवा संश्लेषण और छठवां मूल्यांकन शब्द दिया हुआ है। तो इस छह वर्गों में उसने बांटा था। यहाँ आपसे सही क्रम की बात कही जा रही है कि सही क्रम क्या है। तो एक बात समझिए कि उसने इन छह क्रमों को सबसे पहले तो उसने ज्ञान वाली चीज़ को कहा, उसके बाद से उसने अवबोध वाली चीज़ों को कहा। तो देखिए ज्ञान कहाँ पहले पर है, तो यहाँ ज्ञान पहले पे है, यहाँ मूल्यांकन अंतिम में किया जाता है, ये गलत। मूल्यांकन किसी भी चीज़ का अंतिम में किया जाता है तो ये गलत। यानी बी और सी केवल मूल्यांकन जो अंतिम में होता है उसको पहले दे दिया है, इस आधार पे वो गलत हो जाएगा। <clears throat> यदि मैं ऑप्शन नंबर ए और डी को देखता हूँ तो पहले यहाँ ज्ञान दिया हुआ है, ज्ञान के बाद आता है अवबोध। अभी इन छह शब्दों के बारे में मैं आपको बता दे रहा हूँ कि ये सिक्स जो वर्ड्स हैं इनका मतलब क्या होता है। लेकिन पहले आप समझिए ज्ञान के बाद सीधे होता है अवबोध, और अवबोध के बाद होता है अनुप्रयोग, अनुप्रयोग के बाद होता है टुकड़े टुकड़े में तोड़ देना यानी विश्लेषण कर देना। उसके बाद से उन टुकड़ों को समझने के बाद हम सबको जोड़ देते हैं, संश्लेषण कर देते हैं, और अंत में हम क्या करते हैं, उस ज्ञान का मूल्यांकन कर लेते हैं। इस आधार पे पहला दूसरा और तीसरा गलत हो जाता है और चौथा जो होता है वह आपका सही हो जाता है, चौथा आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यदि मैं ये देखने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो छह शब्द प्रयोग हुए हैं, ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, विश्लेषण, संश्लेषण और मूल्यांकन, इनका मतलब क्या होता है? तो यदि आप पहला शब्द देख रहे हैं ज्ञान, इसका सीधा सा मतलब होता है कि निम्न कोटि वस्तुओं का ज्ञान, यानी विशेष तथ्यों का ज्ञान इसमें दिया गया, रेखांकित मापन किया गया, परिभाषा दिया गया, वस्तुओं को पहचानना, उनके नाम बताना, उनके बारे में लिखना, सूची बनाना इत्यादि जो है इस जो एक संज्ञानात्मक क्षेत्र का पहला हिस्सा हुआ। इसके बाद से ठीक प्रयोग हुआ अवबोध। इसमें क्या होता है कि किसी भी विषय के बारे में अपने शब्दों में बताना होता है। अवबोध का मतलब जो आपको जानकारी प्राप्त हुई उसको अपने लहजे में बताइए या उसकी व्याख्या करिए या उसका सारांश दीजिए या वो जो जानकारी आपको सूचना प्राप्त हुई है उस पर अनुमान लगाइए या उसमें अंतर स्पष्ट करिए, यह होता है अवबोध। तीसरा जो शब्द है इसमें अनुप्रयोग। अनुप्रयोग का मतलब होता है कि जो जानकारी आपको प्राप्त हुई है, जिसके बारे में आपको व्याख्या करना है, वह जो जानकारी है उसका आपको करना होगा चयन करना, या इसका मतलब प्रदर्शन करना, या अनुप्रयोग का मतलब निर्माण करना या गणना करना होता है। <clears throat> इसके बाद से जो ये सारी क्रियाएँ करते हैं, ज्ञान, अवबोध, अनुप्रयोग, उसके बाद से इन सभी जानकारियों को लेते हुए हम करते हैं इसका विश्लेषण। विश्लेषण शब्द में यदि हम देखें तो इस सारी जानकारियों का हम टुकड़े टुकड़े में करके या पृथक्करण करके या सांकेतिक रूप में लाके आलोचना करके विभेदीकरण करके उनको हम सीखते और समझते हैं। जब ये काम हम कर लेते हैं कि टुकड़े या पृथक्करण करके उनको समझ लेते हैं, अब उन सभी टुकड़े वाली चीज़ों को इकट्ठा करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं संश्लेष संश्लेषीकरण या एक तरीके संश्लेषण। इसमें क्या होता है कि जो हम सभी वस्तुएँ जो टुकड़े करके समझें उनका संश्लेषित करके यानी जोड़ देते हैं, उनका सृजन रूप तैयार कर देते हैं या एक प्रारूप तैयार कर देते हैं, फिर उनका वर्णन करते हैं। अंत में एक आता है कि इन जब सभी जो संज्ञानात्मक क्षेत्र का सभी जो पांचों प्रक्रिया हम कर लेते हैं तो एक बचता है मूल्यांकन, और मूल्यांकन अंत में हम करके हम संज्ञानात्मक क्षेत्र के बारे में सब कुछ जान जाते हैं। चलिए यदि हम नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें तो इसमें दिया है कि एक अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं है, इसको ढूंढना है। अच्छे शिक्षण की विशेषता क्या नहीं हो सकती है? तो यहाँ देखिए दिया है स्वेच्छाचारी, यानी अपने आप कोई भी व्यवहार करना, तो ये एक अच्छे शिक्षण की विशेषता नहीं होती है। ये बात सही है और नहीं वाला ही एक तरीके से आपसे क्या किया है, पूछा हुआ है। तो यदि आप देखें तो यही वाला जवाब करेक्ट हो जाएगा।
ऑप्शन नंबर ए जो होगा करेक्ट हो जाएगा। बी क्या बोल रहा है कि जनतांत्रिक, यानी कि एक तरीके से समझें कि अच्छे शिक्षण की विशेषता जो होती है वो जनतांत्रिक होती है। जब कोई भी शिक्षा धारण करने जा रहे हैं तो वो लोगों के बीच में होनी चाहिए, लोगों के साथ होनी चाहिए, लोगों के साथ समन्वय के लिए होनी चाहिए, लोगों के समाज के उत्थान के लिए होना चाहिए। उसमें एक सबसे इम्पोर्टेंट कड़ी हुई है सहानुभूतिपूर्ण। जब अच्छे शिक्षण की सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ होती है कि उसमें सिंपैथी होती है। शिक्षा कितना भी धारण कर लीजिए, लिहाज नहीं है किसी के साथ व्यवहार का, तो इसका मतलब वह शिक्षा धरी की धरी रह गई, बेकार हो जाएगी। इसलिए शिक्षा में सहानुभूतिपूर्ण होना जरूरी है। तो ये भी ऑप्शन सही है, हमसे नहीं पूछा है तो नहीं हमको मिल चुका है ए वाला। इसके बाद से वांछनीय सूचना देने वाला, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि वांछनीय शिक्षा और सूचनाएं देने वाला जो होगा वह एक अच्छे शिक्षा शिक्षण की विशेषता होगा। क्वेश्चन हम देख रहे हैं नाइन्थ में, जहाँ दिया हुआ है अभिप्रेरणा का प्रत्याशा। क्वेश्चन नाइन देखेंगे यदि आपको दिखे तो उसमें दिया गया है अभिप्रेरणा की प्रत्याशा। इसमें आपको स्पष्ट हो जाएगा कि अभिप्रेरणा की प्रत्याशा का मतलब क्या होता है, किसके द्वारा दिया गया है और क्यों दिया गया है, इसके बारे में हम संपूर्ण जानकारी देख लेते हैं।